मैं डॉक्टर एंजिशा वैद्धिग्रामा आर्वेदा हीलिंग विलेज में आप सबका स्वागत है आज मैं आप से डाजस्टिव इस्यूस के बारे में बताना चाहूंगी अप किसी से भी डाजस्टिव के बारे में बूचेंगे तो उनको जरूर एक नएक डाजस्टिव इस्यूस होगा डाजस्टिव या पाजन जब ठीक से नहीं होता है तब बहुत सारे बीमारिया हो सकते हैं जैसे इंडाइजेशन, अब्डॉमिनल पेन, फ्लाइटूरंस, असिडिटी, कॉंस्टिपेशन वगेरा वगेरा आईरवेद चिकल्सा की सहाइदा से आप ये इंप्रॉपर डाइजेशन को प्रॉपर या ठीक कर सकते हैं आजकल घाना सिर्फ ठूप मिटाने का उपाई हो गया है कोई भी घाना समय पर नहीं खाते, जो मिलता है वो खाते है हेल्थ की परवाह न करते, टेस्ट को प्रिफरेंस देते हुए फास्फूर डाइट को फोलो करते हैं हिल्थी फुट पकाने या लेने की चकर में लोग कभी-कभी गलक चोईस में पहुंच जाते हैं आईरवेदा के हिसाब से अच्छा घाना सही मात्रा में ठीक समय पर घाना सेहत के लिए बहुत सरूरी है डाइजिस्टी विश्यूस को दूर करने के लिए पहले आपको अपनी शरीर एवं पाजन शक्ती को ध्यान से समझना होगा आपको ये भी समझना है कि कौन सा घाना कितनी मात्रा में आपके लिए अच्छा है वैद्यग्रामा के वैद्य आपको ये डाइरक्शन दे सकते हैं कि आपकी प्रिकृती या बोड़ी कॉंस्टिचूशन क्या है जिसके हिसाब से आप अपने लिए सही खाना क्या है ये समझ सकते हैं आपके डाइर्जशन को प्रॉपर करने के लिए सही आहार के साथ साथ विहार भी सरूरी है हमारे वैद्य आपको दवाई भी प्रिस्क्वेट करेगा जिसकी सहायता से आपकी डाइजेशन तूरन प्रॉपर हो जाएगा हम आपको देना चाहरे हैं ये हिल्टी विशन जिससे आपके और आपके परिवाद की जीवन भर सुस्त रहने का रास्ता खुल सकता है आपको हमेशा ये याद रखना है कि आयरवेदा में खाना भी दवाई का काम करता है अच्छे सेहत सबसे जरूरी है और इस सफर में वैदिक्रामा फैमिली आपके साथ है सर्वेभ हवन तो सुखे